है टिक है तो हम पिच्छी क्लास में पढ़ रहे थे पोलिटिकल पार्टी रेंड पार्टी सिस्टम आ राजनितिक दल और दली प्रणाली दली विरस्था है ना जैसे किसी भी लोगतंत्रिक व्यस्था में राजनीतिक दल किसी रूप में एक्जिस्ट करते ही है ठीक है यहां तक कि किसी गयर लोगतंत्रिक व्यस्था में भी राजनीतिक दल होते ही है जैसे लोगतंत्र वाले व्यस्थाओं में देखोगे तो आप एक दली दूई दल दल तो है ही, जैसे अगर हम बात करें रसिया की, चाइना की, क्यूबा की, है ना, यहां क्या है, यहां एक दली प्रणाली है, है ना, एक सामयवादी दल, जो बाम पंती दल वो तो है, तो दली प्रणाली का उद्भव या दली प्रणाली का एक तरह से कैसे बना, पहला तो ए एक एतिहासिक करण है संस्थात्मक करण है कि इस वजय से दली परणालियों का उध्वा हुआ एतिहासिक करण की मालों ऐसी ब्रहस्थाएं ताना साही आ गई जो बरतमान सरकार रही होगी लोगों ने उसमें अपना भरोसा कम कर दिया तो नागरिक समाज Close the arrow hashtag ढल होता है पले बना एक सास्थ को मतलब है किसी निशित अदेश के के लिए लोगों का एक साथ आ जाना संगधित हो जाना वही हरा इस सब्कार अब फिर राजनुतिक दल क्या होता है शमें प्लेटिकल पारटी सिट क्या तो निशीं होता है तो ही हो गया राजनितिक दल मतलब अगर सत्ता प्राप्ति के लिए राजनितिक उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए लोग आपस में एक संगठत बनाने दल बनाने वही है राजनितिक दल ठीक है अब दलों के कई सारे प्रकार हैं जैसे विचारधारा की आदार प्रगरम लालन कर आजम कहें तो बांपंथी तो बांपंथी विचारधारा दक्षडपंथी विचारधारा मध्यमांगञी विचारधारा आ ए मतलब अभर को का बरचस्ता है राश्टी पार्टियां हो गई छे-3 फार्टिया जो एक एक राश्ट एक राज्यमन दो राज्यमे उनका प्रहुत्त है व 요ेंगे 3 पार्टिया जो ना राजनितिक पार्टियों से ज़्यादा उनके बड़ा हो गए हैं दली हिट क्या समझेए पुलिटिकल पार्टियों ने लोगों को दली गुलाम बना दिये हैं यह लोग अब बीजेपी के नाम पे में पे सपा के नाम पे Grand लटते हैं एक ही देश के लोग एक ही प्रदेश के लोग यहां तक कि एक ही घर में रहने वाले लोग सपाई बसपाई भाजपाई कॉंग्रेसी हो गए और राष्ट हित पीछे छूट गया दली यह हित पहले आ गया इस बज़े से लोग चाहते थे दल क्या करते हैं टकराओ पैदा कर देते हैं आपस में समाज में जैसे चुनाओं का दौर चल रहा है राजितिक दलों का देखो सबसे पहला सबसे प्रमख उद्देश से होता है सत्ता प्राप्त करना यह नकीने प्रकारण सत्ता पे काभी जोना किसी भी तरीके से जब वो सत्ता पे काभी जो जाएंगे तभी अपने उद्देशियों को सभी अपनी नीतियों को लाउग गर्वा पाएंगे सत्ता पे आएंगी नहीं तो कैसे करेंगे बहुत अच्छे चीनीतियां बड़े अच्छे विचार हैं लेकिन सत्ता में आना जरूरी है और सत्ता में आने के लिए आप लोग देखा है कि राजितिक पार्टियां तरह त देंगे दूसरी है कि हम आपको 5000 देंगे 2000 देंगे एक विडिकल पार्टी कहेंगे कि हम आपको सिलिंडर देंगे 1000 में देंगे यह जारा सो में देंगे मतलब जनता को छोटे छोटे जुन्जुने दिये जा रहे हैं कि बस यह चुना हुआ खतम पर्मानेंट स्लूशन नहीं हो रहा इसका पर्मानेंट स्लूशन क्या है कोई सिक्षा की बात नहीं कर रहा कोई रोजगार की बात नहीं कर रहा कि हम रोजगार देंगे आपको पक जैसे राजनीति में आजकर बड़ी समस्याएं हैं राजनीतिक पार्टियां लोगों को अफीम खिला रही हैं अलग-अलग बादों का बादों मतलब कैसे जाती बाद, धर्मबाद, समाजबाद, बामपंथ, राष्टबाद, मावबाद इन सब के नाम पे लोगों को बिभेद किया जा रहा है अपने पक्ष में राजनीतिक पार्टिया करने के लिए अलग-अलग तरीके के क्या हैं अफीम है और इससे क्या होगा लोग इस तरीके का अफीम काके दलों के गुलाम बन जाएंगे और हमेशा उसी नसे में रहेंगे रिफॉर्म की बात नहीं हो रही है कौन से रिफॉर्म सबसे बड़ी समस्या भष्टाचार करप्सन के रिफॉर्म की कोई बात नहीं सबसे बड़ी समस्या तो पुलिस रिफॉर्म की है देखो आजकल देश में पुलिस रिफॉर्म की जो long time impact डालेंगे इस समाज पे इस देश पे उस पी कोई बात नहीं हो रही है बस किसी भी तरीके से सप्ता प्राप्त करना है बस इसके बाद तो 5 साल मौजी करने मुप्त खोरी खुब बढ़ रही है हर राज Circerta में हर पाप्टी लूंक कर रही है और हमेशा एक कहसे को इंपना करोर कोड एकами कहें और एक तरह मुफ्त कोरी बढ़ रही है कहेंगी हम आपको फॉन देंगे स्मार्ट फॉन देंगे टैबलेट देंगे स्कूटी देंगे यह क्यों देते हैं पता है कि तुरंट बोट तो मिली जाएगा और इससे जुड़ा है कमीशन जो भी चीजें मुफ्त में मिल रही है 20% के कमीशन है उनमें सब लोग निताओं का और उनके इस्ट मित्रों का जो ठेका लेका बनाएंगे डीलडों से बात करेंगे सब जगह 20 कमिशन है टैबलेट वित्रण होगा 20 कमिशन मोबाइल होगा साइकल होगा जो भी होगा सब में 20% कमिशन उन लोगों का फिक्स है वही चीजें बाटी जाएंगी कभी यह बात नहीं करेंगे हम सारकारी स्कूल इतने अच्छे कर देंगे कि पूरा बच्चा विंगापूर में देखो जापान मेंदेखो अलग-अलग जो हुमारे एक तरह से यूरोपियन कंट्रीज हैं वहां देखो जहां एच डी आई सबसे हाई है human development index वहां सिछ्षा पर फोकस है स्वासिट फोकस है कौन किया है वहां कि युन ही प्राइलितिक पर्टिया रहा है कि इस वजा से ओधें आ गी जा रहा है और रहा रहा यहां क्या हुआ है जो कि मैं जंसंख्यानीयंत्रण हो जाएंगी उस्पर्षन समुझ्याइं जंसंख्यानीयंत्रण से हो जाएंगी एक तरह से कम उजाएंगी समस्यान जो है अगर गरीजी कम देरोज़गारी Extension तो इस पे को धात नहीं होगी तो आप लोग एक यन्ग विडियो इन वातों को समझो और फसना नहीं ये जावंमें, ठीक है, ये समझ लोग देखो, समस्याएं में ही बहुत सारी हैं लेकिन उनके समाधान की बात नहीं चल रही है, कि हम एकदम पर्माइन्ट स्लूशन ले के आएं, समझ ले ओ, हमारे देश में 80 करोड़ जन संक्चा को सरकार मुफ्त मिया नाज दे रही है, दे रही है न, 80 करोड़ लोगों को मुफ्त नाज, ये गर्ब की बात नहीं है, ये स और सरकारे इसी काटिडोरा पीट रहेंगे कि हम असी को लोगों को फ्री अनाज दे दिये फ्री आज दिये कि किसी को मचली मार के देना और मचली मारना सिखा देना दोनों अलगला बाते होती हैं अगर आप उसको डिपेंडेंट मना दो तो खुछ से कमा लेगा खा लेगा लेकिन नहीं यह सारे एक सिस्टेमेटिक प्रोसेस के दाथ होता है समझ रहो क्योंकि राजनीती में एक बहुत बड़ी समस्या है वन सवाद की अलग अलग डाइनेस्ट्री पॉलिटिक्स चल रही ह कभी बताते रही है एक तो रियल है गांधी परिवार के संपत्ती कम सकम प्रीस-ming 56 اर्ज करोड की होगी मोलायम सिंग आदो के परिबार की संपत्ती 20,000 करोड की होगी डीम के परिबार अबदुल्ला परिबार इस्टालिन डीम के मलब इस्टालिन परिबार वहां पे बहंजी दीदी ठीक है और बिजेपी पे भी ऐसा है राजनास सिंग का पूरा परिबार प्यूस गोएल जो मंत्री हैं वो लोग उनका फोरफादर भी रह चुके हैं जो अनुराख ठाकु राजमंत्री हैं उनके फोरफादर मंत्री थे है रिले रहे समझते होना क्या होती है मेरी बाट समझ में आ रही ने आप लोगो को मैं आरिना समझ में आना जरूरी है उसको फॉलोव को रोखे वोट देटे टाइम इन चीजों का ध्यार रखना चाहिए येस समस्या जनता ऐसे लोगों को चुन रही है दल बदल की समस्या कितने बड़ी समस्या है देखो बिल्कुल वही तो मैं बोल रहा हूं सिंगापुर में जाके देखो जापार में जाके देखो को चुल राजनीती में है हर चीज का सुलूशन राजनीती में अगर जिद्देस की राजनीती ठीक होगी युद्ध चल रहा है अभी रसिया युक्रेन इजराइल फिलिस्टीन सबका सलूशन एक दिन सिस्टम सही निकलेगा वार हिंसा कभी सोलूसन नहीं देता सब लोग यह सारे लोग एक दिन टेबल पे बैठेंगे इनके डिप्लोमेट्स इनके राष्टपती इनके पधानमंत्री तभी जाके ओ डिसीजन निकलेगा कि हमको संती बनाके रखनी है समझे जो और जो राष्ट मजबूत होगा संती आती है कैसे पीस आती है पावर के साथ अगर आपके पास पावर नहीं है तो आप पीसफुल तरीकी से रह नहीं पाओगी यह समाज यह दुनिया यह लोग जीने नहीं देंगे आपको पीस कम्स विद पावर भारत ने जो निक्लियर पावर हासिल की नसी बज़े से हासिल की हमको अपने परोस में अगर संती बेस्था बनाके रखनी है तो हमको पावर्फुल रहना है समझ रहे हो दोनों चीज़े होती है कुछ लोग कहते हैं कि नुकलियर पावर जो है तो पीस की गारंटी है और दूसरी तरफ ये है कि नुकलियर पावर आने वाई टाइम पे खतरा भी है एक परवान युद्ध होकर हुआ पुरी दुनिया खतम हो जाएगी येस समझ रहे हो बात को तो आप लोग समझो और दूसरों को भी समझाओ हवाला का कारूबार इल्लीगल ट्रैफिकिंग हुमन ट्रैफिकिंग ट्रैफिकिंग समझते हो न तसकरी मानाव तसकरी चंदन तसकरी सोना तसकरी जोरों सोरों से चल रहा है लेकिन इसकी कोई बात नहीं रिफ़ाम्स की बात तो होई नहीं रही है किसा प्रसासन है कितना धीला कितना सुश्ट कितना एक तरह से आलसी प्रसासन आप किसी एप्षिमी जाओ वहां एक आपको ऐसा आदमी दिल जिसके माथे पर लिखा होगा काम करके दिखाओ मुझसे जैसे किसी आफिस में आप गए क्लरक किस यूट पर जायो बैठा होगा एक आदमी वो इसी उद्द्ध से बैठा कि हम काम करके दिखा लो कोई मुझसे वो आपका काम करेगा रहे हैं थाने तहसील सब दलाली के एड़े बन चुके हैं प्लिटिकल पार्टियों के दलाल बैठी हुए वहाँ पर हमद रहे हो तो यह सब्सक्राइब की इजुक्रेशनल रिफॉर्म की सिक्षा में रिफॉर्म की कोई बात नहीं कर रहा है कि कैसे लोगों को हम ऐसा है सिक्षा दें कि थोड़ा सा वो जो रोजगार और हो और एक अच्छा इंसान बन सके समस्यान दोनों तरफ है देखो ततला सिर्फ रोजगार रोजगार मेकिनाजेशन कर दिये मसीन बना दिये इंसान को जब इंसान मसीन जब बन जाता है ना तो फिर आत्महत्या करेगा सुसाइड करेगा दूसरों को मारेगा मडर करेगा ड राजनीती से सिर्फ और सिर्फ राजनीती से एक्षियल में जनता ने अभी चुनाव में इन मुद्दों को जो रिफॉर्म के मुद्दे हैं सिक्छा के मुद्दे हैं रोजगार के मुद्दे हैं इनको मुद्दा ही नहीं बनाया है धर्म पे वोट हो रही है अनाज गल्ला प कुछ लेवल पे कुछ न कुछ परसेंटेज में पूरा हो गाई है राम मंदिर पर चुनाव लड़ा गया था राम मंदिर बन रहा है अनाज देने पर चुनाव लड़ा गया था अनाज मिल रहा है रोजगार पर चुनाव नहीं लड़ा गया स्वास्थ पर चुनाव नहीं ल सिस्टेम्स भारत एक बहु दडिताली बहु दड़ी मर्टी की सिस्टेम्स भूस सारे दल है इलेक्टें विटेम्स की कोई बात नहीं होती है। चुनावों में आज कौन जीत के आरा है आम आदमी जीत रहा चुनांप चुनावों में धन बल बाहु बल के इतना प्रयोग हो रहा है कि आम आदमी सिर्फ जाके एक बोट दे रहा है वो मुझ्गिस वो भी दे भी नहीं रहा है इंटरस्ट नहीं ले रहा हूँ कि समझ रहो तो यह सारे रिफॉर्म्स के मुद्द है देखो रिफॉर्म्स तो सरकार यह लेके आती है जो पाबर में है रिफॉर्म्स वही लेके आएगा आम आदमी कुछ नहीं करता है आम आदमी तो फॉलोवर होता है बस फॉलो कर रहा है किसी प्रोडिकल पार्टी के जंडा उठा लिया पीछे पीछे चल रहा है है और राजनीतिक दल बड़े सिस्टेमेटिक तरीकता करते हैं उनके बच्चे जाके देखो सब विधेस्व में बड़ा रहे हैं बड़ी बड़ वादिंवेस्टी में बड़ी दिग्री आ रहे हैं मार मार मादमी आड़ा निकर को चाहेंगे उनकी टोपी बहान ले उनकी और पीछे पीछे चले नारा लगा एक नेता जी जिंदावाद नेटा जी जिंदावाद और आगी कर रहा है किया नेता नेटा ने ऐो इनुर्फ हो गया इंडिया में यह नेता और समाज से फिया है कॉसरे नहीं कुछने कर रहा हैं सब्सक्राइब मेंbr कई नोगोर सब करेंगे स्ब्सक्राइब संभिडर्व देंगे निक्डियाव परिवार कभी कॉंग्रेस ने में है कभी बीजेपी में है और जब अंग्रेज यहां थे तो अंग्रेज यहां थे तो अंग्रेज यहां थे तो अंग्रेज यहां परिवार है अभी तक कॉंग्रेस में था अब बीजेपी में आ गया और जब अंग्रेज यहां गुलामी करवा रहे थे लोगों से तो अंग you this event if there's a very problem that's the climate change कैसे काम करें मजडूर कैसे काम करें minimum base decide कर रहे हैं किम्नाज इत्ना देतओ minimum बैठ देखोगे न तो वह minimum ऐसा है कि इंसान गुजयारण कर पाया इतना minimum बेज है जितना उनका एक जान का धश flavor करें घंडी का खर्चा होगा उत्रा है minimum मेज रखते हैं एक महीने के मजदूरों की समझ रहे हैं और reforms, solution राजनीती में ही है और कहीं नहीं है क्योंकि लोग तांत्रिक विवस्था में सारी चीजें राजनीती से ही decide होती है और ये बहुत अच्छे तरीके से बनाया गया है ताकि आम आदमी राजनीती पे कब्जा करें सिस्टम पे कब्जा करें और अपने इसाफ से नीतियां बनाए लेकिन आम आदमी रोजी रोटी को आने में लगा है घर वाले भी प्रही पिरसे दिर रहे हैं यह बैटा तुम कुछ कर लो पढ़ा लिख लो कोई एक नौकरी कर लो छोटी मोटी फिर तुम आरा अंबिया करा दें फिर तुम मच्चा पैदा करो जो घर में बड़े बुजुर्ग होंगे और तुम मना भी करोगे तुम कहेंगे नहीं नहीं पर तक तक तुम्हारे बच्चों को गोध में खिला नहीं लेंगे उसे मुत्वार की लेंगे समाज बराबर का जिम्मेदार हैं इन सारी चीज़ों के लिए बस वंजारी तो लिखो कुछ लिखो क्या होता है दल दल यानि दल-दल पमद्रों जो दल होते हैं जनता को दल-दल में भसाते हैं कि ये ट्रैप में भस जाएं लिखो एडवन्ड वर्क की अनुसार एडवन्ड वर्क वर्क एडवन्ड वर्क की अनुसार दल समान विचार धारा के लोगों का एक ऐसा समू है जो राष्टी हित के लिए कार करते हैं ही दल समान विचार धारा के लोगों का एक ऐसा समू है जो राष्टी हित के लिए कार करते हैं अब अब लाष्टी हित थे नहीं पृत आपने हित कर दूध ज़रू कर दो ए भगा फिक के अगला लिखो और स्ज़घ गया है आधुनी क्यूग में दलोग को समान लोगों का एक ऐसा संगठन माना जाता है आधुनिक यूग में दलों को समान लोगों का यानि समान विचारधारा के लोगों का एक ऐसा संगठन माना जाता है जो सक्ति या सत्ता प्राप्त करने के लिए आधुनिक यूग में दल समान विचारधारा के लोगों का एक ऐस संगठन माना जाता है जो सक्ति या सत्ता प्राप्त करने के लिए जो सक्ति या फत्ता प्राप्त करने के लिए प्रतिस्फरधा करते हैं करते रहते हैं आपस में करते हैं न कंपटिशन जब चुनाव आता है तो दलों में खूब कंपटिशन होता है सक्तिय फत्ताप राप्त करने के लिए खूब कंपटिशन होगा एक दूसरे पर खूब तुटुमयुमय करेंगे खूब आरोप प्रत्यारोप लगेगा लेकिन जैसे चुनाव खतम हो जा गोटाला राष्ट मंडल खेल में गोटाला बहुत सारे गोटाले हुए लेकिन सजा किसी को नहीं होती है क्योंकि करने वाले लोग जो मैंने सब एक ग्रूप के हैं एक इलीट ग्रूप चाहे किसी भी पार्टी का हो समझ रहो है यस गोटाला मतलब है कि जिस काम के लिए प बात समझ में आ रही है तो यह सारी पुलिटिकल सिस्टम पुलिटिकल पार्टियां नेता राजनितिक दल ऐसा कर रहे है हर आफिस में आप जाओगे खूब कर अफसन है आपका कोई काम है कोई फाइल आगे बढ़ने वाली नहीं है जब तक आप उसके कुछ बजन नहीं र एक्टर मोता है हर फाइल में लाल फीता बांध दिया रहता है देखा न कभी बीओस तब और आफ अब देखे लेत देख लेना बहुत सारी फाइलों में एक लाल फीता बनदा रहेगा उसमें आपके काम फाइल है आपके इnport vital जो भी डिसीजन्स हैं जो भी आगे आपको फाइदा मिलने वाला उसकी फाइल है लेकिन खुलेगी नहीं धूल खाती रहेगी खुलेगी तब जब उस खोलने वाले को उस क्लरक को उस प्यून को उस बाबू को उस अधिकारी को कुछ न कुछ उसकी पॉकट में को डालोगे यह करफसन इस लेवल का समस्या इस बात किये कि लोगों ने इसको मान लिया है एक्सप्ट कर लिया है लोग यह मानते हैं कि बिना दिये कैसे होगा बिना दिये होगा ही नहीं है ना नौकलियों में देखो कितना बड़ा क्रफसन है हर पेपर लीक हो जा रहा है येस ये लीक कौन कर रहा है अधिकारी नेता अच्छली ऐसा नहीं को बहुत पड़े लिखे हैं बड़े समझदार हैं लेकिन वह आम जंता को फायदा पहुंचने नहीं देना चाहते फायदा उसी हाँ हाँ देखो करफसन से पढ़े लिखे होने का कोई मतलब नहीं है समझ रहे हो ज्यादा पढ़ा लिखा वाला तो और तरीके ढूंड लेगा करफसन करने के हमारा जो ब्यूरोक्रेटिक सिस्टम है ना वाना तब मुश्ट करप्ट सिस्टम है जितने ये इमांदारी के वादे कसमें खाके जाते हैं कि एक बार मैसलेट हो जाऊंग बस हम लोगो ने तो जिया है उन चीज़ों समझ रहो तो तैयारी के दौरान तो ऐसे ऐसे मोमेंट आते हैं कि एक बार पहुंच जाएं सिस्टम में सिस्टम ठीक कर देंगे पूरा ले चाहил धीकारी है जो अपने ट्रांसेग लिए ढख चुके हैं लोग उनको रहने नहीं देंगे जीने नहीं देंगे कि एक से डूसरे सार बहुंचेंगे ghostzhra हो गया यहा ना रहे हैं हुоло सामाल लिए इनसान गुं रहा है जा तो जाय कहां और ऐसे यसे इसे भी भाग में उसका ट्रंसफ система करेंगे कि जाओ लीजेच तम गुद्त कुथ हा तलाओ बिरसे tensor फाक देगा काम नहीं कर पायो बीम ना ज्यूस्टिक मजिस्टेड कलेक्टर ना रफायो यह भी नदर पायो किसी दूसरे डिबाटमेंट भेज़ दोसको तो यह सारी चीए हैऄ इस्टम सिस्टम का तो नाम खुभी सुना आप लोगों ने सिस्टम चाया होगा आजका उहाँ सिस्टम ही है कोई एक इंसान नहीं है एक इंसान को ठीक कर दोगे तो सब ठीक हो जाएगा यह पूरा एक समू है पूरा एक सिस्टम उसी को बोलते हैं से पूरा एक Ecosystem Environment पूरा एक Mindset यह सारी चीज़ें आगे लिगो समें तो संख्या की अधार पर दलों के प्रकार कम कम से होते हैं एक दली सिंगल पार्टी सिस्टम सिंगल पार्टी hard thing सिस्टिम बिर systir 달ुट पाइए एक मिलटइपाइट उस्टिम अब इसमें बहुत बात हुए आप लोग जानते ही है एक दली क्या है दू दली क्या है बहुत दली क्या है भारत बहुत दली प्रणाली का एक सबसे बिस्ट एक जामपल है कि हाँ सबको दल बनाने का अधिकार है दल बना लो और दल बने भी हुए है, दल जाती के अधार पर बने हुए है, धर्म के अधार पर बने हुए है, छेत्र के अधार पर बने हुए है, भासा के अधार पर बने हुए है, हमारे यहां दल बनाने का यह अधार है, आगे लिखो तो, बीचार धारा के अधार पर दल, बामपन्ती दल दक्ष्णपन्ती दल और मध्यम मारगी दल अब बामपन्त दक्ष्णपन्त मैंने आपको खुब पढ़ाया है खुब समझाया है एना आगला एको भांगोलिक या जियोगर्फिकल प्र प्रदल तो प्रकार लिखो इसमें राश्टी दल और छेत्री दल को अधार प्रदल इतो है राश्टी दल एक है क्या है कैसे चेत्री दल ठीक है? देखो जितनी यह मुफ्थ खोरी की बात होती है न? राजनेतिक पार्टियाओं को खूब भर-भर के चंदा मिलता है चुनावी चंदा जिसको बोलते हैं अब तो सरकारों ने चंदा लेने का बड़ा अच्छा सुगम मध्यम बना दिया है बॉंड जारी कर दिया है इलेक्टोरल बॉंड ऐसा है कि दस सव लाख हजार करोड के बॉंड होंगे कोई भी आदमी ले सकता है ESBI State Bank of India से और किसी भी पार्टी को दे सकता है किसी पार्टी के एकाउंट में जमा कर सकता है उसका नाम पहचान जाहिर नहीं की जाएगे चुप चाप ऐसा क्यों कि यह सरकारों क्योंकि देखो सारा मामला ऐसा है ना कि लेन देन का है अगर हम आपको कुछ दे रहे हैं अगर कोई किसी को पैसे दे रहा है तो इसका मतलब है कि वह कुछ फाइदा लेगा उससे आपना अपना राजितिक दल चुन लेती है कि हम इसको चुनाओं में जितवा के लाएंगे फिर इससे फाइदा उठाएंगे जैसे उनको कोल ब्लाक अबणकित कराना है तो चाहेंगे न कि ऐसी पार्टी आये जिसको हमने खूब चंदा दिया है और हमको दे दे वो इयर फोर्ट का प्राइबिटाइजेशन कराना है और उनको लेना है बंदरगाय का प्रेवटेशन कराना है उनको लेना है कौन देगा जिसको वो पैसा दिये होंगे तो राजनितिक पार्टियों को बड़ी बड़ी कंपनीज जंगे फंडिंग करती हैं उनकी नेताओं की रैलियां और्गनाइज कराती है हेलिकाप्टर प्रवाइड कराती है कि जाओ नेताजी आप घूमो खूब अच्छा भाफट देना भाफट ये देना कि हम आएंगे तो गरीबों के जिन्दगी मितल देंगे भाफट ये देना कि सबको रोजगार सबको सिक्षा कोई दिक्कत नहीं होगी अच्छे दिन आ जाएंगे ठीक है और आते ही फायदा प देव हैं समझ रहो सब लगे हुए उसी में और पिस कौन रहा है आप देखो नीतियों से युद्धों से लड़ेंगे तो कुछ लोग सरकारें लेकिन समस्या किसको होगी समस्या होगी जन्ता को आम आदमी को और सबस्या समस्या होगी महिलाओं को बच्चों को बेघर हो जाएंगे अब देखो कि आज जहां जहां युद्ध हो रहा है उसकी हला देखो गाजा से दसलाक लोग साउस से नौर्थ जा रहे हैं अब वो सारे लोग अपरादी नहीं हैं कुछ ही लोग हैं उसमें जो हमास को सपोर्ट कर रहे हैं लेकिन उनकी बजह से आम और भी पीसरा यूवक्रेवन यह जहित है कि सारे लोग यह युद्ध नहीं चाहते लेकिन जब सरकारे लड़ती है तो हो पिश्ते सब है है बसंज्गार हिए। तो आम जंता हमेशा पिश्ति है। कि अब देखो बहुत बहुत हला कि हमेशा से रहा है। परस्नाल्टी कल्ट प्रिटिकल पार्टी बन पी जा रही है। कि एक ही आदमी के इजिर्दगीरत सारी राजनिती घूम रही ए सारी प्रिलिटिकलट पाटियां काम कर रही है हर पाटि के आका होते हैं अका समझते होना जो वही चला रहे हैं चाहे तुम भारती जंता पाटि को देख लो दो तीन लोग हैं चुने हुए जो पूरी पाटि बिकचा कियां किसको कहां से टिकट देना है कैसे कहां लड़वाना है क्या करना है हर चीज उनी के दम पर है कॉंग्रेस को कि देख लो उसके उपर तो आरोपी है कि परीवार बादी पर्टी गांधी परिवार चला रहा है एसपी को समाजबादी पार्टी को देख लो मुलायम सिंगा परिवार पुरा यादव परिवार चलाई रहा है मायवती बहन जी को देख लो बहन जी वन अब दो सर्वे सर्वा और ये भी है कि जिसको टिकट लेना है एक खोखा पहुचाओ वन करोर टिकट ले जाओ आपने छेतर में क्या किया है उससे मुदला भी नहीं है पैसा लाओ भई है टिकट ले जाओ तो आप इंसान बोट जनता बोट कैसे करती है दलों के अधार पर तिसलिए आम आदमी आई नहीं पाता एक टाइम था ना लहर चलती है नेताओं की मोदी लहर चल रही है यह लहर चल रही है वो लहर चल रही है अब लहर में कोई भी टुटा हास उटा आदमी जो कुछ नहीं जानता नहीं जिसको जनता जानती नहीं छेतर में कौन था है कहां से आया लोग नाम नहीं देखते सि हाथी, अच्छ हाथी को देना है, साइकल जो भी है, तो लोग लोग नहीं देखते, निसान देख रहे हैं, यही है दल गुलामी, दल गुलामी, दल के गुलाम, तो अंग्रेजों के गुलामी तो चली गई, लेकिन दलों के गुलाम ये देश बन गया, और आने वाले टाइम पे इसका बहुत ही खतरनाक रूप दिखेगा पार्टियां कितनी एग्रेसिव होती जा रही है कि दंगे करा दे रही है और दंगे तो ठीक ही है अपने देश में होरा अगले बार से या आने वाले टाइम से युद्ध भी हो जाए तो कोई बात में समझ रहों इन सारे लेवल पे एक है न रहातिन दोरी का सिर क्या है कि आजकल सीमा पर बड़ा तनाव है पता कर चुनाव है क्या क्या तो जब जब चुनाव आएगा सीमा पर तनाव बढ़ेगा पाकिस्तान का मुद्धा गारा कोई और मुद्ध क्यों क्योंकि जनता की सहाँ देखो ऐसे मुद्द्ध होते है ना ये कि जनता फिर लेखती है कि नहीं नहीं अब तो हमारा देश जीतना चाहिए सरकार को मजबुत दुनाओ बोड़ दे तो इनको है ना और ज्यादतर पावर सेंटलाइज करने की बात की जा रही है सेंटलाइज कर लो वन नेशन वन सब कुछ वन नेशन वन रासन कार्ड वन नेशन वन आईडी वन नेशन एलेक्शन वन नेशन वन पार्टी नहीं हो जाए कि यह बहुत बड़ा तानासाई हो जाएगी फि पाट समझ्वाज़ारी है है को आप लोग तो पढ़े लिखेर ओ प्लिटिकल साइन्स पढ़ रहे हो तो इनकी साइन्स को समझना है हर काम के भीचे साइन्स है इसलिए प्रिटिकल साइंस प्रिटिकल साइंस है ठीक है और एनी कुश्चन आपको कोई डाउट हो कुछ पूछना चाहते हो खुल के पूछो यह आपकी अपनी क्लास है यह सचाई कैसे पहुचाया जाए देखो यह सचाई का मध्यम पहुचाने का मध्यम सबसे बड़े आप लोगो्म you are pd student और student को सबसे पहले तो अपने अंदर हो करो कि अपने आपको जघरूप करो अपने आपको इंपावर करो जाता है कि रोटी कपड़ा माकान में घुजर जाता है गरवाले कहेंगे बिटा क्षुब पढ़ो सफल हो जाओग perhaps कितने सफल दौई नौकर बन जाओगए दोकरी बागे वहिँ तुमको माना समाज सफल समाज सरकारे सब सफल मनली और क्यों कि तुम उसी में फंजे रहो उसे बाहर मत निकलो तुम नौकरी करो कभी किसी कंपणी करो किसी का। कनाम की कभी किसी का। कि ऑर्गनाजेशन्स की या सरकार की सरकार मत बन जाना। कि यूँ ऐसा चाहते हैं सरकार बैठे लोग कि अगर ये सरकार बने गया ये ठुटास आदमी जिसके पास खाने के लिए नहीं था तो मैं क्या करूंगा मेरे तो नोगरी चली जाएगी उनकी तो नोगरी चली जाएगी उनका काम ही उनका पेसा है राजमिती करना विधायक धरम के हैं हमारे एरिया के हैं जोड़ लेगा उनको और उसी में प्राउड फिल करेगा और उसके मिलने वाला कुछ नहीं है अब बास हो जा रही तो चलो नेक्स्ट क्लास में आगे कांटीनियू करेंगे प्रोडिकल पार्टी जी ठीक